जय हिंद प्यारे साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji helpdesk पर। तो दोस्तों, बार बार जो है पेपर लीक हो रहे हैं, रद्द हो रहे हैं। अगर हम हरियाणा की बात करें तो असिस्टेंट लाइनमैन की जो वैकेंसी है उसके अंदर अभी तक बत्तीस तैंतीस जो गिरफ्तारियां हैं वो हो चुकी है एसआईटी के द्वारा। एसआईटी के द्वारा बत्तीस से तैंतीस गिरफ्तारियां जो है वो हो चुकी है ALM जो भर्ती है उसके अंदर। तो आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा जो है वो गड़बड़ झाला हो रहा है हर भर्ती के अंदर जो है वो, यानी कि कैंडिडेट के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। और दूसरी, ये दूसरी जो सूचना है वो किससे जुड़ी है? पुलिस भर्ती फर्जीवाड़ा से। पुलिस भर्ती से जुड़ी ये सूचना है दोस्तों। पुलिस भर्ती में क्या है, पचपन सौ पदों पर भर्ती होनी थी, साढ़े पाँच हज़ार पदों पर भर्ती होनी थी दोस्तों। तो इसके अंदर क्या है, सतानवे उम्मीदवार अभी तक कंफर्म हुए हैं कि सत्तानवे उम्मीदवार जो है, सत्तानवे उम्मीदवारों की जगह किसी दूसरे कैंडिडेट ने परीक्षा दी थी, यानी कि डमी कैंडिडेट बैठाए गए थे। तो डमी कैंडिडेट जो है वो आसानी से नहीं बैठाए जा सकते, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। हालांकि सेंटर सुप्रिटेंडेंट वगैरह, सेंटर इंचार्ज वगैरह, सिक्योरिटी जो बायोमेट्रिक वाले होते हैं वो सारे मिले जुले होते हैं और कहीं ना कहीं वो जो फॉर्म भरते हैं, फॉर्म अप्लाई करते हैं, तभी से इस चीज़ की शुरुआत हो जाती है। आपने असिस्टेंट लाइनमैन की वैकेंसी के अंदर भी देखा होगा, ALM में क्या था कि जब फॉर्म भरवाए गए थे ना, उसी टाइम फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह जो है वो चेंज करवा दिए गए थे, जिसको बैठाना था उसी के फ़ोटो लगा दिए थे। तो ये है मामला। और दूसरी तरफ अपने पड़ोसी राज्य राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में क्या है, रीट की जो वैकेंसी थी वो हालांकि सरकार ने मामला दबा दिया है और रीट को दबाव में आकर रद्द कर दिया है। और अगर उसकी सीबीआई जांच होती तो क्या होता, बड़े से बड़े मगरमच्छ जो है, हालांकि जो सरकार है उसके बड़े बड़े मंत्री जो है उन्हों उनके नाम जो है वो सामने आ जाते। तो सरकार ने अपना बचाव कर लिया है। और अब हम बात करते हैं, मुद्दे पर आते हैं, असिस्टेंट लाइनमैन और पुलिस भर्ती से संबंधित हम बात करेंगे एचएसएससी की। तो एचएसएससी जो है तीन चार दिनों में काफ़ी भर्तियों के रिजल्ट जो है वो जारी किए हैं। ऑनलाइन डॉक्यूमेंट जो है वो बारह से बीस फरवरी तक अपलोड करनी है बच्चों को। और ये एक और भर्ती से संबंधित अपडेट है, पुलिस भर्ती से संबंधित। इसमें सतानवे कैंडिडेट्स को जो है वो सम्मन दिए गए हैं, उसके बाद भी नहीं पहुँचे। वो डमी कैंडिडेट्स थे दोस्तों जिन्होंने दूसरे के स्थान पर परीक्षा दी थी। और तीन एसआईटी ने अभी तक पकड़ लिए हैं हरियाणा पुलिस मामले के अंदर।
और अब तक क्या है, छत्तीस लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। छत्तीस, डेढ़ सौ आरोपियों को पकड़ने के लिए लगातार दबिश दी जा रही है। छः लोग इसमें छः लोग जो है वो सेटिंग करवाने वाले, सताईस उम्मीदवार और तीन परीक्षा देने वाले आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं। और इधर क्या है, सत्यापन में लगातार गड़बड़ी आ रही है सामने। ये असिस्टेंट लाइनमैन भर्ती का जो है इंफॉर्मेशन है। असिस्टेंट लाइनमैन और पटवारी की परीक्षा में भी उम्मीदवार की जगह फर्जी परीक्षार्थी ने परीक्षा दी है। तो कहीं ना कहीं एचएसएससी भी जो है वो नाकाम होती दिख रही है दोस्तों। हर भर्ती के अंदर, हर भर्ती के अंदर गड़बड़ होती है। पाँच फरवरी को उन्हें भेजकर पंचकूला में पेश होने के लिए कहा गया था जो पुलिस भर्ती के अंदर जो फर्जी उम्मीदवार थे उनको, लेकिन अभी तक वो पेश नहीं हुए हैं। ये उम्मीदवार कौन-कौन से ज़िलों के हैं? करनाल, रोहतक, सोनीपत, पानीपत ज़िलों के अधिकतर उम्मीदवार हैं दोस्तों। और इनके जो डाटा है वो एसआईटी को एचएसएससी की तरफ से दिया जा चुका है। चौरासी पुरुष और तेरह महिला परीक्षार्थियों की जगह दूसरे लोगों ने परीक्षा दी है। हिसार और फतेहाबाद के दो आरोप, दो महिलाओं समेत तीन आरोपी अभी तक जो है वो गिरफ्तार किए गए हैं। तो दोस्तों हमें एक ये जो लड़ाई है वो लड़नी होगी। जो ये चल रहा है गड़बड़ झाला, इसको रोकना होगा कहीं ना कहीं। जो निष्पक्ष रूप से जो परीक्षा है वो जब करवाई जाएगी तब जाकर जो है फेयर सिलेक्शन हो पाएगा, तब जाकर फेयर सिलेक्शन हो पाएगा बच्चों का। और पढ़ने वाले बच्चों को जो है उम्मीद रखनी चाहिए और ऐसे जो है मामलों से पुलिस को, एचएसएससी को अवगत करवाना चाहिए और इन मामलों से खुद को भी दूर रखना चाहिए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू, जय हिंद।